Hello dear student, welcome to Gurukul classes. मैं धर्मेंद्र गोस्वामी। जैसा पता है कि हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं POLITICAL SCIENCE या फिर CIVICS के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए यहाँ पे ऑलरेडी आपको बहुत ढेर सारे क्वेश्चंस कराए जा रहे हैं। ये जानते रहिए कि ये क्वेश्चन की सीरीज हमारी चल रही है जो चैप्टर वाइज यहाँ पे क्वेश्चन को डिस्कस कर रहे हैं, ठीक। तो चलिए यहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं करते, एक एक क्वेश्चन को डिस्कस करना शुरू करते हैं। देखिए आज हमारा पहला क्वेश्चन कर रहा है कि अमरीकी प्रभुत्व, जो अमरीकी प्रभुत्व का जो दौर जो था, जो दौर जो था वो कब से जाना जाता है। तो याद रखिएगा अमरीकी प्रभुत्व का जो दौर जो है जाना जाता है वो शीत युद्ध के बाद से जाना जाता है। और शीत युद्ध देखिए है ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारा यहाँ ए नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि अमेरिकी प्रभुत्व जो जाना जाता है उसका जो दौर माना जाता है वो शीत युद्ध के बाद से माना जाता है। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है कि प्रथम खाड़ी युद्ध, जो प्रथम जो पहला जो पहला खाड़ी युद्ध हुआ था यह किससे संबंधित है। तो याद रखिएगा जो प्रथम खाड़ी युद्ध हुआ था इसमें अमेरिका के द्वारा अमेरिका के द्वारा अपने साथी देशों के साथ मिलकर इराक पर आक्रमण किया गया था, ठीक। तो जितने भी अमेरिका था, अमेरिका और अमेरिका के जो भी साथी देश थे ये सब ने मिलकर अमेरिका के साथ इराक पर आक्रमण कर दिया था। तो प्रथम खाड़ी युद्ध जो जाना जाता है वो अमेरिका के द्वारा अपने साथी देशों के साथ, सेनाओं के साथ मिलकर इराक पर आक्रमण करने की वजह से जाना जाता है। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा तीसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ऑपरेशन इराकी फ्रीडम, जो इराकी मुक्त अभियान जो था के बारे में कौन सा कथन गलत है। पहला ऑप्शन देखिए क्या कह रहा है कि इराक पर हमला करने के इच्छुक अमेरिकी अगुवाई वाले गठबंधन, जिसमें कितने थे, 40 से ज़्यादा देश शामिल थे। क्या ये बात सही है? बिल्कुल सही है। जब इराक पे आक्रमण किया गया था तो जो अमेरिका के साथ, अमेरिका आगे आगे चल रहा था, इसके साथ 40 से ज़्यादा देश जो है मिलकर आक्रमण कर रहे थे एक साथ इराक पर। ये हमारा ऑप्शन बिल्कुल सही है। फिर दूसरा ऑप्शन कह रहा है कि इराक पर हमले, इराक पर जब आक्रमण करने लगे अमेरिका और उसके जो साथी देश थे तो उन्होंने तर्क क्या दिया इसके बारे में। तो उन्होंने कहा कि इराक पर हमले का, हमला करने का कारण बताते हुए उन्होंने कहा कि हम, हम हमला इराक को सामूहिक संहार के हथियार को बनाने से रोकने के लिए हम सब कर रहे हैं। इसका मतलब उनको ये, उन्होंने ये माना, यहाँ पे ये आरोप लगाया था कि इराक जो है वो चुपके से परमाणु जो है हथियार का क्या क्या इन्वेंशन कर रहा है, वो धीरे धीरे बना रहा है और कहीं वो परमाणु हथियार ना बना ले, अगर वो परमाणु हथियार बना लेगा तो उससे पूरे विश्व को खतरा हो जाएगा और पूरे विश्व के खतरे से, पूरे विश्व को खतरे से बचाने के लिए हम सब इराक पर आक्रमण कर रहे हैं। लेकिन बात कुछ और थी, वो सब उसके तेल पे जो भी रिजर्व थे उस पर अपना आधिपत्य चाहते थे अमेरिका और उसके साथ जो और देश थे, ठीक। लेकिन उन्होंने बहाना क्या बताया कि इराक जो है वो कोई ऐसा हथियार बना रहा है जिससे पूरे विश्व को खतरा है, तो उस खतरे से देश को बचाने के लिए हम इस पर आक्रमण कर रहे हैं ताकि वो हथियार बना ना पाए। तो ये भी हमारा ऑप्शन क्या है, एकदम सही है। फिर कह रहे हैं कि इस कार्रवाई, जो अमेरिका ने ये कार्रवाई किया था जो इराक पर आक्रमण करने के लिए, इस कार्रवाई से पहले संयुक्त राष्ट्र की अनुमति ले ली गई थी। तो बिल्कुल नहीं ली गई, संयुक्त राष्ट्र जो था इसमें संयुक्त राष्ट्र संघ की बिल्कुल भी अनुमति नहीं ली गई थी, उसको बिल्कुल बताया ही नहीं गया और उन्होंने आक्रमण कर दिया था, ठीक। तो यही हमारा ऑप्शन क्या है, गलत है। और फिर क्या आया है कि इसका उद्देश्य, मतलब जो अमेरिका ने अपने साथी देशों के साथ जो इराक पर आक्रमण किया था उसका उद्देश्य क्या था? तेल भंडार, वहाँ जो तेल भंडार था उस पर अपना नियंत्रण चाहता था, वो उस पर कब्जा करना चाहता था। बिल्कुल ये भी ऑप्शन क्या है, सही है। और इसमें कौन सा गलत कथन है, वो ये है कि इस कार्रवाई जब इराक पर आक्रमण किया गया अमेरिका के द्वारा तो उसने संयुक्त राष्ट्र संघ से अनुमति ले ली गई थी, ये गलत है, बल्कि अनुमति नहीं ली गई थी, इसलिए ऑप्शन हमारा जो होगा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर क्या आ जाएंगे हमारा फोर्थ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि युगोस्लाविया में बमबारी कब हुई थी? तो याद रखिएगा युगोस्लाविया में जो बमबारी हुई थी वो हुई थी 1999 में। 1999 देखिए है वर्ष 1999 की बात आई ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारा यहाँ पे ए नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि युगोस्लाविया में बमबारी जो हुई थी 1999 में हुई थी। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अमेरिकी प्रभुत्व या एक ध्रुवी विश्व का दौर आरंभ आरंभ जो हुआ था वो किस वर्ष हुआ था? तो याद रखिएगा अमेरिकी प्रभुत्व या फिर एक ध्रुवी विश्व का जो दौर आरंभ हुआ था, एक तरफा जो अमेरिका ने पूरी तरह से एकदम क्या कर लिया, एक सुपर शक्ति बन के जो निकला था, वो कब हुआ था, इसका प्रारंभ हुआ था, ये हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे में। उन्नीस सौ इक्यानवे देखिए है ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारा यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन कह रहा है कि किस देश की सैन्य क्षमता गुणात्मक दृष्टि से भी सर्वोच्च कोटि की है, या फिर ये कह सकते हैं किस देश की सैन्य क्षमता जो है विश्व की सर्वोच्च क्षमता वाली सेना मानी जाती है, कौन वो, कौन वो देश है? तो याद रखिएगा वो है अमेरिका। अमेरिका की जो, जो सैन्य क्षमता है ना गुणात्मक दृष्टि से भी सर्वोच्च कोटि की मानी जाती है। हर तरह से जो है अमेरिका की जो सैनिक जो क्षमता है वो सर्वश्रेष्ठ या उच्च कोटि की मानी जाती है। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व अर्थव्यवस्था में अमेरिका की हिस्सेदारी कितने प्रतिशत है? तो याद रखिएगा विश्व अर्थव्यवस्था में अमेरिका की जो हिस्सेदारी है वो है अट्ठाईस परसेंट। अट्ठाईस परसेंट देखिए ऑप्शन नंबर बी में, तो हमारा यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि विश्व अर्थव्यवस्था में अमेरिका की जो हिस्सेदारी है वो अट्ठाईस परसेंट है। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एमबीए, एमबीए, एमबीए पाठ्यक्रम की शुरुआत, शुरुआत यूनिवर्सिटी ऑफ पेनिसिल्वेनिया में किस वर्ष हुई थी? तो याद रखिएगा एमबीए पाठ्यक्रम की जो शुरुआत हुई थी और कहाँ पे, यूनिवर्सिटी ऑफ पेनिसिल्वेनिया में ये हुई थी आपकी अट्ठारह सौ इक्यासी में। और अट्ठारह सौ इक्यासी लिखा है ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारा यहाँ पे ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि एमबीए पाठ्यक्रम की जो शुरुआत हुई थी यूनिवर्सिटी ऑफ पेनिसिल्वेनिया में, ये हुई थी अट्ठारह सौ इक्यासी को। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है कि अमेरिका से बाहर, अमेरिका से बाहर व्यावसायिक शिक्षा की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? जो अमेरिका के बाहर जो है व्यावसायिक शिक्षा की जो शुरुआत हुई थी वो किस वर्ष हुई थी? तो आपको याद रखना है कि अमेरिका से बाहर व्यावसायिक शिक्षा की जो शुरुआत हुई थी वह हुई थी उन्नीस सौ पचास में। और उन्नीस सौ पचास के बाद देखिए है ऑप्शन नंबर सी में है, तो हमारा यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है कि लोकतांत्रिक देशों से जुड़ा वह कौन सा संगठन है जो अमेरिका, अमेरिका के वर्चस्व को प्रदर्शित करता है? तो याद रखिएगा लोकतांत्रिक देशों से जुड़ा हुआ वह संगठन जो अमेरिका के वर्चस्व को प्रदर्शित करता है वह है नाटो। और नाटो देखिए है ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारे यहाँ पे ए नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा अगला क्वेश्चन क्या रहा है कि संयुक्त राष्ट्र, संयुक्त राष्ट्र से इराक के विरुद्ध बल प्रयोग की अनुमति मिलने पर कितने देशों की जो यहाँ छः लाख साठ हज़ार सेना ने इराक पर हमला कर दिया था। मतलब संयुक्त राष्ट्र से इराक के विरुद्ध बल प्रयोग करने की अनुमति, मतलब यहाँ संयुक्त राष्ट्र से वहाँ क्या किया गया, बाद पहले तो आक्रमण कर लिया गया जो भी था, उसके बाद क्या किया गया, उसे अनुमति लिया गया। और कह रहे हैं कि अनुमति लेने के बाद, संयुक्त राष्ट्र से अनुमति लेने के बाद अमेरिका के साथ कितने देश थे जो सब ने मिलकर कितने संख्या में, लगभग छः लाख छः लाख साठ हज़ार सैनिक ने मिलकर इराक पर आक्रमण कर दिया था। तो ये जो छः लाख साठ हज़ार सैनिक आए थे, ये कितने देशों से आए थे? तो याद रखिएगा जो टोटल देशों की जो संख्या है वह है आपका लगभग चौंतीस देश। चौंतीस देश जो थे वो मिलकर आए थे। चौंतीस की बात देखिए ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारे यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि संयुक्त राष्ट्र से इराक के विरुद्ध बल प्रयोग की अनुमति मिलने पर लगभग चौंतीस देश, चौंतीस देशों की छः लाख साठ हजार सेना ने इराक पर एक साथ आक्रमण कर दिया था। ठीक, फिर देखिए आ जाएंगे हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किस देश के विरुद्ध किए गए सैन्य अभियान को ऑपरेशन स्टर्म प्रथम खाड़ी का युद्ध कहा जाता है? तो जानते रहिएगा वह देश जिसके विरुद्ध सैन्य अभियान को ऑपरेशन स्टर्म प्रथम खाड़ी का युद्ध कहा जाता है वह है इराक। और इराक देखिए है ऑप्शन नंबर बी में, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा पहला अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि प्रथम खाड़ी युद्ध को किसकी संज्ञा दी गई? जो प्रथम खाड़ी युद्ध था उसको क्या नाम दिया गया? तो याद रखिएगा प्रथम खाड़ी युद्ध जो थी इसको नाम दिया गया है कंप्यूटर युद्ध। और कंप्यूटर युद्ध देखिए आया है ऑप्शन नंबर हमारा ए में, तो यहाँ पे ए नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किस वर्ष न्यूयॉर्क स्थित वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर आतंकी हमला हुआ था? तो कह रहे हैं किस वर्ष न्यूयॉर्क में स्थित जो क्या था वर्ल्ड ट्रेड सेंटर जो था इस पर आतंकी हमला किस वर्ष हुआ था? तो याद रखिएगा न्यूयॉर्क में स्थित वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर जो आतंकी हमला हुआ था वह हुआ था 11 सितंबर 2001 को। और 11 सितंबर 2001 की बात देखिए है ऑप्शन नंबर बी में, तो हमारे यहाँ बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि 11 सितंबर 2001 को you, you, New York स्थित वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर आतंकी हमला हुआ था। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा अगला क्वेश्चन क्या है कि किसके विरुद्ध, किसके विरुद्ध विश्वव्यापी युद्ध आरंभ करने की घोषणा को ऑपरेशन एंड एंड्यूरिंग फ्रीडम कहा गया। तो कह रहे हैं किसके विरुद्ध विश्वव्यापी, मतलब वो कौन सा विश्वव्यापी जो युद्ध छेड़ दिया गया था उसकी घोषणा की गई और उस युद्ध को नाम क्या दिया गया, ऑपरेशन एंड्यूरिंग फ्रीडम। तो कह रहे हैं ये किसके खिलाफ किया गया था? ये था आतंकवाद के खिलाफ। और आतंकवाद की बात देखिए ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारा ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि आतंकवाद के विरुद्ध विश्वव्यापी युद्ध का आरंभ करने की घोषणा की गई, जिसको नाम क्या रख दिया गया, ऑपरेशन एंड्यूरिंग फ्रीडम। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है कि वर्चस्व वाले देश, वर्चस्व वाले देश से दूर रहना किस नीति को प्रदर्शित करता है? तो याद रखिएगा वर्चस्व वाले, वर्चस्व मतलब जो बहुत अपने आप को बहुत समझते हैं कि ये सारा पावर हमारे पास ही है और ज़्यादा से ज़्यादा कंट्री को अपने अंडर में लेना चाह रहे हैं, तो ऐसे देश कह रहे हैं ऐसे दोस्त देश से दूर रहने की जो नीति होती है वो क्या प्रदर्शित करती है?
इसको कहते हैं अलगाववादी नीति। अलगाववादी नीति की बात देखिए ऑप्शन नंबर बी में, तो हमारा बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखिएगा वर्चस्व वाले देश से दूर रहने की नीति जो होती है वो अलगाववादी नीति को प्रदर्शित करती है। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भारत अपने सॉफ्टवेयर क्षेत्र का कितना प्रतिशत उत्पादन अमेरिका को निर्यात करता है। तो याद रखिएगा भारत अपने सॉफ्टवेयर क्षेत्र का जो प्रतिशत उत्पाद भारत को अमेरिका को निर्यात करता है वह प्रतिशत है पैंसठ परसेंट। और पैंसठ परसेंट देखिए बात आई है ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारे यहाँ सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद है कि भारत अपने सॉफ्टवेयर क्षेत्र का पैंसठ प्रतिशत उत्पाद अमेरिका को निर्यात करता है। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि लगभग कितने लाख भारतीय सिलिकॉन वैली में कार्य करते हैं। कह रहे हैं लगभग कितने लाख जो हैं भारतीय जो हैं सिलिकॉन वैली में काम करते हैं। तो कितने लाख लोग जो हैं भारतीय लोग हैं जो कि सिलिकॉन वैली में जाकर काम करते हैं। तो याद रखिएगा उनकी जो संख्या है वो है तीन लाख। और तीन लाख देखिए है ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारे यहाँ पे ए नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि लगभग तीन लाख भारतीय लोग जो है ना वो सिलिकॉन वैली में जाके कार्य करते हैं। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अमेरिका, अमेरिका द्वारा 19 मार्च 2003 को किस देश पर सैन्य हमला किया गया था। तो अमेरिका द्वारा 19 मार्च 2003 को किस देश पर आक्रमण किया गया था। तो याद रखिएगा अमेरिका के द्वारा 19 मार्च 2003 को जिस देश पर हमला किया गया था वह देश है इराक। और इराक देखिए है ऑप्शन नंबर बी, बी में, तो हमारे यहाँ बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि अमेरिका द्वारा 19 मार्च 2003 को इराक पर आक्रमण किया गया था। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अमेरिका के बयालीसवें राष्ट्रपति बिल क्लिंटन ने अपने चुनाव प्रचार में किस नीति की को प्रमुखता दी थी। तो अमेरिका के जो बयालीसवें जो राष्ट्रपति बिल क्लिंटन थे उन्होंने अपने चुनाव प्रचार में किस नीति को प्रमुखता दी थी? वह नीति है घरेलू नीति। और घरेलू नीति दिखे है ऑप्शन नंबर सी में, तुम्हारा सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि अमेरिका के बयालीसवें जो राष्ट्रपति बिल क्लिंटन थे उन्होंने अपने चुनाव प्रचार में घरेलू नीति को प्रमुखता दी थी। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ऑपरेशन, ऑपरेशन इनफाइनाइट रिच किन दो देशों के अमेरिकी दूतावास पर हुए हमले के जवाब में की गई थी? तो याद रखिएगा ऑपरेशन इनफाइनाइट रिच नाम का जो ये जो ऑपरेशन किया गया था, ये जो दो देश अमेरिका के देखिए दो क्या थे राज जो थे दूतावास थे, कहाँ पे थे, एक केनिया और तंजानिया। केनिया और तंजानिया में अमेरिकी राजदूत पर क्या किया गया था, हमला किया गया था। और उसी के जवाब में अमेरिका ने अमेरिकन इनफाइनाइट रिच जो था इसने हमले के जवाब में ये क्या किया था, ये ऑपरेशन इसने शुरू किया था। तो यहाँ क्वेश्चन कह रहा है कि ऑपरेशन इनफाइनाइट रिच किन दो देशों के अमेरिकी दूतावास पर हमले के जवाब में किया गया था। तो वो देश कौन थे, केनिया और तंजानिया थे। केनिया और तंजानिया के अमेरिकी दूतावास पर हमला हुआ था और उसी के जवाब में अमेरिका ने ऑपरेशन इनफाइनाइट रिच ऑपरेशन चालू किया था, ठीक, जो कि ऑप्शन नंबर ए में है। तो हमारे यहाँ ए नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो मे भी आपको यहाँ सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। तो चलिए आज कितने रखते हैं and thank you very much for watching this video. Thank you.